नहीं नहीं, हो गया हो गया, सही हो गया, बस छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो। A very good morning to all of you. Welcome to the wifistudy channel, changing the way of learning, India's number one online education channel and the part of Unacademy. So guys, कैसे हो आप लोग सारे के सारे यहाँ पे? ये प्रसाद किस चीज का प्रसाद चाहिए है? सुबह सुबह बस पंचायती करा लो, है प्रसाद चाहिए, किस चीज का प्रसाद चाहिए? जहाँ तक एग्जाम की बात है तो वो तो आपका हो ही हो, होने ही लग रहे हैं सारे। group d का बस इंतजार है इतना अच्छे से। ntpc का सीबीटी वन का रिजल्ट और group d, बेसिकली यही दो आपको एग्जाम की आप लोग वेट कर रहे हो ना। देखते हैं अगर इस इस महीने के आखिरी, अब ये महीना तो खत्म हो गया। अच्छा, बुद्धि का प्रसाद चाहिए, ठीक है, तो बुद्धि का प्रसाद तो जितना मैं पढ़ाऊंगी उतना आप पढ़िए। बुद्धि नॉलेज, देखो नॉलेज किसी के आ, किसी एक पर्सन की मोहताज तो होती नहीं है, है ना। अगर मैं पढ़ा रही हूँ तो आपके पास ट्रांसफर तो हो ही रही है नॉलेज। सो नॉलेज को ट्रांसफर करते रहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें पढ़ने की कोशिश करते हैं। So let's start with this. यहाँ पे general science का ये पूरा बैच जिसमें थ्योरी कोशिश करी जा रही है कि biology की थ्योरी आप पूरी कंप्लीट कर लो, इररिस्पेक्टिव ऑफ एनी एग्जाम। आप अगर कोई भी एग्जाम दे रहे हो, अभी हाल ही फिलहाल जो स्टेट्स के भी अलग-अलग एग्जाम्स चल रहे हैं ना, अगर आप उनकी भी तैयारी कर रहे हो तो यहाँ से आपको पूरा का पूरा पार्ट समझ आ जाएगा। पीडीएफ से सारा का सारा थ्योरी का पार्ट जो है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा, है ना। तो कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैं इस biology का पूरा सिलेबस कंप्लीट कराऊंगी, सिंगल टॉपिक भी नहीं छूटेगा। इसी को हम आगे की क्लासेस में कंटिन्यू भी करते रहेंगे। अपार्ट फ्रॉम it MCQs की बात हो रही है तो बहुत सारे एमसीक्यूज जो है ना वो हम शाम की Class में करते हैं, छह बजे की Class में। अभी केमिस्ट्री के एमसीक्यूज चल रहे हैं, आज केमिकल रिएक्शन की सेकंड पार्ट है। ऑल्दो थोड़ा अब से थोड़ा नॉन स्पेसिफिक हो जाएंगी चीजें, क्योंकि केमिकल रिएक्शन के बाद के जो चैप्टर है ना वो सारे के सारे एक जैसे लगते हैं। Metal and non metal periodic table और इनफैक्ट केमिकल रिएक्शन के भी कुछ क्वेश्चन जो है ना वो एक जैसे ही सुनाई देते हैं। तो यहाँ पे सारे के सारे आपके जो चैप्टर्स हैं अब एक जैसे लगेंगे, तो अब हम टॉपिक वाइज नहीं, अब हम इसको Class वाइज डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, राइट। तो ये एक पूरी Class बूस्टर बैच शुरू किया है, दो क्लासेस हुई हैं। कल की Class जो है हर एक Class के अंदर 50 क्वेश्चन। बूस्टर बैच मतलब जीके और करंट अफेयर्स के जो अभी रिसेंटली ऐसी चीजें जो आपके एग्जाम में आ सकती हैं।
वैसे तो जीके की कोई लिमिट ही नहीं है ना, जीके तो अनंत है भाई, है ना, इन्फिनिटी है, जीके का कोई सिलेबस नहीं होता है, जीके की कोई लिमिट नहीं होती। लेकिन despite of this exam point of view के लिए अगर हमें पढ़ना रहेगा तो हमें क्या टॉपिक करना चाहिए, उनको हम सम अप कर देते हैं पचास क्वेश्चंस में। तो ये booster batch which will actually boost up your knowledge a lot. तो सेवन पी एम की ये Class में आना नहीं भूलिए, सात बजे की ये Class आपके स्टेट सर्विसेज के एग्जाम के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। माइंडेड स्टेट सर्विसेज, आप लोग जो भी स्टेट सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो वहां पे ही आपकी पीडीएफ बहुत ज्यादा काम आएगी। ये Class जो है ना वो आपके लिए बहुत ज्यादा काम आने वाली है, राइट। अपार्ट फ्रॉम it ये दो क्लासेस आपकी, अ, स्पेशल Class में Unacademy पे चलती हैं। संडे टू संडे जो है ना वो आप टेस्ट दे सकते हो स्कॉलरशिप का। देखिए बिना टेस्ट के तैयारी को डिटेक्ट नहीं किया जा सकता, जांचा नहीं जा सकता, या कह सकते हैं कि परखा नहीं जाता है। तो आप ना तैयारी तो करोगे ही करोगे, साथ में ना टेस्ट देना है, तो वीकली एक टेस्ट यहाँ पे दे दोगे, संडे टू संडे एक टेस्ट दे दोगे तो आपको पूरे हफ्ते का नॉलेज मिल जाएगा। और साथ में अगर आप, अ, Unacademy के ऊपर सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपके इस प्राइस के ऊपर आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा अगर आप कोड यूज करते हो क्या, शिप्रा लाइव। वैसे भी आप Unacademy पे किसी भी फ्री लाइव Class के लिए, जैसे हमारी शाम को छः और सात बजे वाली जो क्लासेस होती हैं फ्री लाइव Class, उसमें आप एनरोल करते हो या एंटर करते हो तो आपसे एक कोड पूछा जाता है, तो आप शिप्रा लाइव कोड यूज करिए, आपको सारी फ्री लाइव क्लासेस जो है ना वो भी दिखाई देंगी और सब्सक्रिप्शन में टेन परसेंट का डिस्काउंट है ना। तो ये सारा एक बार आप फॉलो करिए और जो भी, अ, Unacademy पे आप लोग जा रहे हो, जो भी Unacademy पे जाता है फॉलो कर लीजिए, ताकि जो भी उस दिन की रिस्पेक्टिव क्लासेस होंगी ना वो आपको यहाँ पे दिखना शुरू हो जाएंगी, ठीक है। चलिए Animal Kingdom, जो लोग आज नए ज्वाइन करेंगे उन लोग के लिए एक बार वापस से मैं रिवाइज करा देती हूँ। पांच से दस मिनट लगेंगे रिवाइज करने में, उसके बाद नया टॉपिक शुरू करेंगे ताकि आप थोड़ा सा कनेक्ट कर पाओ ना चीजों के साथ। यहाँ पे देखिए सबसे पहले animal kingdom, as we have stated कि इस धरती के ऊपर सबसे ज्यादा मात्रा में एनिमल्स ही हैं और विटेकर की क्लासिफिकेशन में अगर हम, अ, ये हायरार्की के, अ, तरीके से जाते हैं तो बैक्टीरिया नंबर वाइज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हमारे पास आते हैं मोनेरा, जो भी कि बैक्टीरिया की कैटेगरी बोल दिया, सेकंड प्रोटिस्टा, तीसरा फंजाई, चौथे प्लांट्स और पांचवे एनिमल्स। यानी कि हायरार्की में एनिमल्स टॉप पे बैठे हुए हैं और उन एनिमल्स को भी आप सारे के सारे जानवरों को एक जैसा जंतु तो नहीं बोलोगे, आपको कैटेगराइज करना पड़ेगा, यानी कि उनके कुछ विशेष लक्षणों के आधार पे आपको जानवरों को अलग-अलग वर्ग में या अलग-अलग संघ में विभाजित करना पड़ेगा। एनिमल्स के कैरेक्टरिस्टिक्स को देखते हुए हमने एनिमल्स को मेनली दो पार्ट्स में डिवाइड किया, जिसमें प्रोटोजोआ और मेटाजोआ आ गया या प्रोटिस्टा और यूमेटाजोआ आ गया।
राइट। अब प्रोटिस्टा या प्रोटिस्टा या प्रोटोजोआ वही है जो किंगडम फाइव किंगडम विटेकर की क्लासिफिकेशन में दूसरे नंबर पे था। और उसके बाद आपके आते हैं मेटाजोआ या यू मेटाजोआ के नाम से भी जाना जाता है। यू मेटाजोआ के अंदर हमने क्या कर दिया, हमने बना दिए ग्यारह फाइलम। फाइलम का अर्थ होता है संघ। संघ होता है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म किस ब्रांच को बिलोंग कर रहा है या किस कैटेगरी के अंदर यहाँ पे रखा जा रहा है, ठीक है, ये वाला पार्ट। अब ग्यारह फाइलम में से हम जो फाइलम्स को एक से ग्यारह की तरफ जाए लेके जाएंगे वो आपका है पॉरीफेरा सबसे पहले, है ना। तो बॉडी के स्ट्रक्चर के हिसाब से, बॉडी की कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से, बॉडी के फंक्शंस के हिसाब से, अंग तंत्र कैसा है उस शरीर के अंदर, उसके हिसाब से हमने क्या कर दिया, हमने ग्यारह फाइलम्स के अंदर डिवाइड कर दिया, ठीक है। कितने फाइलम्स में? ग्यारह फाइलम्स में हमने इसको डिवाइड कर दिया, जिसमें हायरार्की में लेके जा रहे हैं। इनमें हम सबसे इंपॉर्टेंट, जैसे मैंने आपको बताया, आपको हर एक फाइलम का नाम पता होना चाहिए, हर एक फाइलम का मतलब फाइलम्स के सीक्वेंस पता होना चाहिए, फाइलम का शब्द जो है ना, वो वर्ड जो है ना, उसका मतलब पता होना चाहिए कि अगर मैं आपको एस्केलमेंथिस बोलती हूँ तो इसका मतलब क्या है। तो एस्केलमेंथिस जो है वो क्या है आपके, वो कृमि है जो कि गोल कृमियों को बोला जाता है। कैसे? गोल कृमि, जिनका शरीर जो है ना वो गोल होता है। अगर मैंने आपको यहाँ पे मुलस्का बोला है तो आपको पता होना चाहिए कि मुलस्का शब्द का मतलब क्या होता है। मुलस्का शब्द जिनका बहुत ही कोमल सा शरीर होता है, यानी कि सॉफ्ट बॉडी होती है, तो मुलस्का करके यहाँ पे बोला जाता है, ठीक है, याद रहेगा ये। ऐसे करके ना हमारे पास ग्यारह फाइलम्स आ गए हैं, जिसमें से पहला फाइलम आपका क्या था, अमेसिव फाइलम, और उसका जो न, ये सब तो समझ आ गया, ये तो हमने कल भी रिवाइज कर लिया था ना पूरा पार्ट ये। तो पहला फाइलम आपका क्या, पॉरीफेरा। पॉरीफेरा जिनमें छेद होते हैं, पूरी बॉडी ऐसे पोर्स की तरह नजर आती है, पूरी बॉडी पे बहुत सारे ऐसे पोर्स या छेद होते हैं, तो उसके हिसाब से ना हम उसको पॉरीफेरा करके बोलते हैं। That is to have the body, to have the pores on the body. इसी के लिए हम इसको ना स्पॉन्ज के नाम से जानते हैं। एग्जाम्पल स्पॉन्जिला, यूप्लेक्टेला, साइकॉन, तीन एग्जाम्पल याद रखने। जिस भी फाइलम में दिक्कत हो या जिस भी फाइलम में आपको कोई चीज लगा हो कि नहीं यहाँ पे दिक्कत है, वहां पे मुझे रोक के आप एक बार अपना डाउट जो है ना वो पूछिएगा, ठीक है। कहीं पे लगा हो कि नहीं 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 ये यहाँ पे हमको चीज समझ नहीं आई है, तो stop me and ask the doubt, ठीक है। अब ये ना हो कि नहीं समझ आया फिर भी हम आगे बढ़ते चले जा रहे, ऐसा वाला नहीं रहे, राइट right, दूसरा फाइलम निडेरिया, जिसको हाइड्रा या जेलीफिश, कोरल, सी एनिमोन्स को एनिमोन्स रिप्रेजेंट करते हैं। निडेरिया को हम सिलेंट्रेटा के नाम से भी जानते हैं। इस फाइलम के दो नाम होते हैं, निडेरिया और सिलेंट्रेटा। निडेरिया इसलिए क्योंकि इसके अंदर जो सेल्स होते हैं एक तरीके के, उनको बोला जाता है नीडोब्लास्ट। कौन से सेल होते हैं? नीडोब्लास्ट। नीडोब्लास्ट का मतलब क्या हुआ कि स्टिंगिंग सेल्स होते हैं, नीडोब्लास्ट स्टिंगिंग सेल्स होते हैं, तो ये अपनी प्रोटेक्शन के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए इस पूरे फाइलम को ना निडेरिया के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा इस फाइलम का नाम है सिलेंट्रेटा। सिलेंट्रेटा इसलिए क्योंकि इनकी बॉडी में बीच में ना एक सिस्टम होता है जिसको हम गैस्ट्रोवास्कुलर सिस्टम बोलते हैं, इसीलिए इसको सिलेंट्रेटा के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, यहाँ पे दो तरीके की स्टेजेस होती है, यानी कि ये जानवर दो तरीके के होते हैं। एक को आप बोलते हो पॉलिप्स। पॉलिप्स जो कि हमेशा एक जगह पे सेडेंट्री रहते हैं, सेडेंट्री जैसे हम लोग की लाइफ सेडेंट्री सी होगी ना, चेयर पे बैठ के पूरा दिन है ना, तो ये पॉलिप्स जो है ना वो सेडेंट्री होते हैं, एक जगह पे रहते हैं, पूरी जिंदगी एक जगह पे रहते हैं। अगर हिलना भी होगा, दूसरी जगह जाना भी होगा, तो कंप्लीटली अपने को डिटैच नहीं करेंगे, अपनी ही बॉडी को घुमाएंगे, चिपकाएंगे, फिर घुमाएंगे, फिर चिपकाएंगे। तो सेडेंट्री लाइफ जो है ना वो होती है पॉलिप्स की। इसीलिए पॉलिप्स जो है वो क्या करते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। अब इन जानवरों का यही है कि ये जहां से अपने लिए खाना लेके जाते हैं तो वेस्ट जो है ना वो वहीं से बाहर निकालते हैं, है ना, मतलब मुंह ही है, एक कॉमन पोर, माउथ तो नहीं बोलेंगे, लेकिन एक कॉमन एंट्री है और एग्जिट भी वही है, ऐसा बोल सकते हैं। एंट्री भी वही है, एग्जिट भी वही है, खाना लेना भी वहीं से है और वेस्ट मटेरियल जो है वो भी वहीं से निकालना है। पॉलिप्स। दूसरी इसकी कैटेगरी जो है वो है आपकी मेड्यूसा। मेड्यूसा जो है ना वो मूवेबल को बोलते हैं, मोबाइल जो जानवर होते हैं उनको बोलते हैं, जो एक जगह से दूसरी जगह हिल सकते हैं। इसमें जो है ना वो जेली फिश सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है जो आपको स्क्रीन पे चलते हुए नजर आ रही है। ये अपनी लाइफ को एक जगह रोक के नहीं, इनफैक्ट मूवमेंट करके दिखाते हैं। जेली फिश के बहुत सारे साइजेस होते हैं, अलग-अलग साइज में जेली फिश पाई जाती है। कलर्स जो है ना वो भी अलग-अलग होते हैं। यहाँ पे आपको ब्लू दिखाई दे रही है, पर रेड, येलो, व्हाइट, पिंक, सारे कलर की जेली फिशेस जो है ना वो पाई जाती है। इसको फाइजेलिया, इसका जो बायोलॉजिकल नाम है वो है फाइजेलिया करके याद रखें, फाइजेलिया के नाम से जाना जाता है। और इसको वैसे कॉमन नाम जो है ना वो पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर के नाम से जानते हैं। पॉलिप्स और मेड्यूसा हो गया यहाँ पे, ये दो कैटेगरीज पॉलिप्स और मेड्यूसा, राइट। अब टीनोफोरा की बात करें, सारा ये मैं करा चुकी हूँ आपको। देखो ये पिछले दो क्लासेस में, तीन क्लासेस है ना, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, आज है थर्सडे, तो ट्यूसडे वेडनेसडे हम ये दो क्लासेस कर चुके हैं, तो ये सिर्फ रिवीजन है। तो जो नए बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं आज, वो ये ना सोचे कि इतना जल्दी क्यों हो रहा है भाई ये तो, क्योंकि ये हम कर चुके हैं, ये सिर्फ रिवीजन है, ठीक है, सिर्फ रिवीजन है, ये मैं आपको करा चुकी हूँ ना ऑलरेडी, मैंने इसीलिए रिवाइज कराती हूँ ताकि आप आगे का पार्ट को थोड़ा सा अच्छे से कैच कर पाओ और कहीं पे डाउट हो तो समझ पाओ।
राइट। अब ये देखो यहाँ पे, ये आपका जो एग्जाम्पल है ये टीनोप्लेना बोला जाता है, टीनोफोरा, कॉम जेली होते हैं ये, समुद्री अखरोट के नाम से इनको जाना जाता है। ज्यादातर ये ऐसे गोल या फिर इस तरीके के शेप के होते हैं जहाँ पे हम इसकी शेप को ऐसा रिप्रेजेंट करते हैं, ओवल शेप जो है ना वो रिप्रेजेंट करते हैं। बॉडी पे इस तरीके के स्ट्रक्चर हैं जो यहाँ पे ये लाइंस आपको नजर आ रही हैं। इंटरनली इनमें बायो इल्यूमिनेंस सेल्स होते हैं जो रात में भी चमकते हैं और दिन में भी पूरा टाइम चमकते हैं। देखिए ये ऑर्गेनिजम्स जितने भी है ना, जैसे जेलीफिश है वो भी बहुत चमकती है, बहुत ज्यादा लाइट आती है जेलीफिश के अंदर से, अंदर से उसमें अंदर ऐसे पूरा लाइटिंग सिस्टम जैसा समझो आप। यहाँ पे भी बायो इल्यूमिनेंस है। रीजन क्या है? क्योंकि ये सारे जो ऑर्गेनिजम्स है ना ये डीप वाटर ऑर्गेनिजम्स है। बोला तो क्या, डीप वाटर मतलब जो समुद्री तल में सबसे नीचे की तरफ रहते हैं, बिल्कुल निचला, और समुद्री तल में सबसे नीचे जो है ना वो अंधेरा होता है, लाइट बहुत ज्यादा नहीं होती है। अगर हम बिल्कुल नीचे के जोन की बात करें तो हम समुद्र को डिवाइड करते हैं ना, बेंथिक जोन, लिम्नोटिक जोन्स ऐसे करके, तो ये सबसे लास्ट वाले जोन्स में रहते हैं ये जानवर, वहां ऑलरेडी बहुत अंधेरा है। ये जो लाइट होती है ये दूसरे ऑर्गेनिजम्स को सेंस करने में मदद करती है कि यहाँ पे कोई ऑर्गेनिज्म है, और बायो एलिमिनेंस से इनके अंदर खुद से दूसरे ऑर्गेनिजम्स को डिटेक्ट करने की भी पावर आती है, इसीलिए बायो एलिमिनेंस करके यहाँ पे ना बोला जाता है। ठीक है, ये पार्ट याद रखेंगे यहाँ पे टीनोफोरा। दूसरा नेक्स्ट आपका प्लेटी हेलमिन्थेसिस, नाम से समझ आ रहा है प्लेटी। अब यहां से थोड़े से डिफिकल्ट, और अब देखो अब इसके बाद के जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी बॉडी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है क्योंकि लेवल जो है ना वो ऑर्गन सिस्टम लेवल हो गया है। प्लेटी हेलमिन्थेसिस, एस्केलमिन्थेसिस और एनालिड्स, ये तीनों वॉर्म्स हैं और इनकी बॉडी के सारे सिस्टम जो हैं वो बढ़िया तरीके से काम कर रहे हैं। बस प्रॉब्लम यहाँ पे आ जाती है कि कुछ ऑर्गेनिजम्स या कुछ वॉर्म्स जो हैं, ज्यादातर वॉर्म्स, ज्यादातर वॉर्म्स जो हैं वो हर्माफ्रोडाइटिक हैं, यानी कि एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर दोनों सेक्स जो हैं वो मौजूद हैं, मेल भी हैं और फीमेल भी हैं। हालांकि ऐसा एस्केरिस नहीं शो करता है, लेकिन ज्यादातर वॉर्म्स याद रखिए, ज्यादातर वॉर्म्स जो है ना वो मेल और फीमेल ही एक ही में होता है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ, नीरिस पढ़ा है आपने, अगर आपने पीडीएफ भगवान की कृपा से खोल के देखी होगी है ना, ये भगवान की कृपा हो रही हो ही हो रही है कि नहीं हो रही है, कृपा थोड़ी सी अगर हो रही होगी तो कल एक पीडीएफ Animal Kingdom का अपडेट हुआ है। पहले तो बताओ अपडेट हुआ है कि नहीं हुआ, इसी का डाउट रहता है। पीडीएफ अपडेट हुआ है कल, उसको खोल के देखा है? नहीं देखे हैं, बहुत हम बिजी हैं। अच्छा, उसमें ज्यादा डिटेल में है, आप उसको पढ़ के थोड़ा सा बस ऐसे ही है कि एक बार पढ़ लीजिए एंड you can leave, एक बार पढ़ के उसको छोड़ दो। जो चीजें मैं यहाँ पे बता रही हूँ ना, आप यहाँ पे अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए। अच्छा, कुछ तो गड़बड़ हुआ है कल, मुझे जैसे कि मैसेज उधर में आप बता रहे थे, कुछ तो गड़बड़ कल कुछ कुछ हुआ है।
नहीं मिला, ऐसे कैसे नहीं मिला? कल आपको नौ बजे की सुबह सात बजे की Class के लिए Animal Kingdom नाम की एक पीडीएफ कल की Class के नीचे अपडेट हुई है कि नहीं? करंट अफेयर्स पीडीएफ है। डाउट Class तो रख लेंगे, पर ये नहीं मिला कैसे हो गया? अच्छा, Animal Kingdom की Class पीडीएफ नौ बजे की Class में अपडेट हुई है, क्या बात है। ये शायद ना ये उल्टा पुल्टा अपडेट हुआ है, वही था शायद। तो एक बार नौ बजे की, अच्छा आज मैं दोबारा अपडेट करा देती हूँ इसको अभी। वैसे तो कल की नौ बजे वाली Class में अपडेट हुआ है, पर आज मैं दोबारा अपडेट करा देती हूँ, ये शायद उल्टा हो गया। अच्छा ठीक है ठीक है, वो सात बजे वाली नौ बजे में चली गई और नौ बजे वाली सात बजे वाली Class में चली गई, यही हुआ है ना। ठीक है, मैं इसको अपडेट करा देती हूँ टिल then. अच्छा यहाँ पे बात करते हैं, एक बार डाउट Class भी रख लेंगे, ठीक है, डाउट Class एक रख लेंगे सैटरडे के, सैटरडे को क्वेश्चन और डाउट Class रख लेते हैं, ठीक है। देखिए बाइसेक्सुअल जानवर जो है वो ज्यादातर पाए जाते हैं, जैसे एक ही जानवर के अंदर या एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर मेल और फीमेल दोनों जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है, मेल और फीमेल दोनों जो है वो प्रेजेंट है। अब इनमें से एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ, नीरिस। वैसे तो ये सेगमेंटेड वॉर्म्स में है, तो ये आएगा आपका एनालिडा कैटेगरी में। किसमें? एनालिडा में। यहाँ पे क्या होता है कि नीरिस जो है ना, ये हर्माफ्रोडाइटिक का सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल है। अगर आपको कभी भी, आपको पता है कुछ ऐसी लिजर्ड्स होती हैं जिसमें फीमेल ही होती है, मेल होता ही नहीं है बिल्कुल। टर्टल्स होते हैं जो बच्चा पैदा करते समय टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करते हैं कि बच्चा लड़का होगा या लड़की होगी। टेम्परेचर कम होगा तो वो लड़का रहता है, टेम्परेचर ज्यादा होता है तो वो लड़की होती है। यहाँ पे मेन फैक्टर मतलब मेल्स का ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। लिजर्ड है एक तरीके की जिसमें मेल होता ही नहीं है बिल्कुल, फीमेल्स ही होती हैं, टोटल फीमेल्स। अब ये देखो नीरिस ना, अगर आपसे कभी भी पूछा जाए कि ऐसा एग्जाम्पल जो बाइसेक्सुअल का सबसे शानदार एग्जाम्पल है वो है नीरिस। पानी में बिल्कुल लोएस्ट लोएस्ट सरफेस पे पाया जाता है। समुद्र की आखिरी जो फ्लोरिंग होगी ना, उसके नीचे ऐसे यू शेप के बरो बनाते हैं, ऐसे घर बनाते हैं और उनमें रहता है ये नीरिस। और जैसे इसका ब्रीडिंग सीजन होता है ना, ये बिल्कुल समुद्र के टॉप वाले फ्लोर पे आ जाता है, यानी कि सरफेस पे आ जाता है। और वहां आके ना नीरिस, जो टोटल नीरिस है, वो एक डांस परफॉर्म करते हैं जिसको वेगल डांस बोला जाता है। अगर आ, मतलब हर्माफ्रोडाइटिक के मामले में साइंटिस्ट ने अगर किसी भी जानवर को सबसे डिटेल में पढ़ा है ना, तो वो नीरिस ही है। इसकी पूरी जो जो फॉर्मेशन है या कैसी अपने आप को चेंज करता है ना, ये पढ़ा गया। सारे के सारे हर्माफ्रोडाइटिक है। मान लीजिए हजार, अ, नीरिस हैं, सारे के सारे हजार नीरिस जो हैं वो ब्रीडिंग सीजन में सरफेस पे आ गए, आके ये ना एक वेगल डांस परफॉर्म करते हैं और डांस परफॉर्म करते के साथ ही आधे अपने आप को मेल्स की तरह बिहेव करने लग जाते हैं और आधे अपने आप को फीमेल्स की तरह बिहेव करने लग जाते हैं। That is उनका इंटरनली भी बॉडी कन्वर्ट होने लग जाता है। तो हर्माफ्रोडाइटिक का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल जो है ना ये बोला जाता है, तो ये नीरिस करके याद रखिएगा, कई बार एग्जाम्स में पूछते हैं। अब तीन वॉर्म्स आपको पढ़ने हैं, तीनों वॉर्म्स में हो जाती है आपको बहुत ज्यादा कंफ्यूजन, इसीलिए मैं यहाँ पे बता रही हूँ। देखो प्लेटी हेलमिन्थिसिस बोलते हैं चपटे कृमियों को, यानी कि जो एकदम फ्लैट जा रहे हैं, बहुत ही बिल्कुल बिल्कुल रिबन की तरह है, रिबन जैसा, रिबन या टेप आपने देखा है ना, टेप, तो इसीलिए इनको फीता कृमि भी बोलते हैं, टेप वॉर्म भी बोलते हैं, इसीलिए क्योंकि इनकी बॉडी बहुत है चपटी। अब इसमें कौन सा एग्जाम्पल हो गया, टीनिया सोलियम इसका एग्जाम्पल हो गया। इसका एग्जाम्पल दूसरा है शानदार सा प्लानेरिया, एकदम फ्लैट बॉडी होती है, या फिर मैं बोल दूं फीता कृमि जो आप लर्न करते हो। ये दोनों ही अब अभी सारे वॉर्म्स ह्यूमंस के लिए हार्मफुल होते हैं, ठीक है। दूसरे वॉर्म आएंगे एस्केलमिन्थिस, एस्केलमिन्थिस, ठीक है। मिन्थिस वर्ड का या हेलमिन्थिस वर्ड का मतलब होता है कृमि, एस्केलमिन्थिस वर्ड का मतलब हो गया गोल कृमि। कैसे कृमि? गोल कृमि। तो गोल कृमि का सबसे अच्छा एग्जाम्पल हमने कल कौन सा पढ़ा था? एस्कैरिस। एस्कैरिस गोल कृमि का एग्जाम्पल है। साथ में व्यूचरेरिया बेनक्रॉफ्टाई जो क्या कर रहा है, एलिफेंटिएसिस कॉज कर रहा है, ये इसके एग्जाम्पल है। सिलेंड्रिकल है, सिलेंड्रिकल कृमि है, बॉडी पे अभी कोई सेगमेंट्स नहीं है ना, इसकी बॉडी पे कोई सेगमेंट्स है, यानी कि खंड नहीं है। अब तीसरा जो आपका कृमि है ना, ये पहला था प्लेटीहेलमिन्थिस, दूसरा एस्केलमिन्थिस, तीसरा जो है ना ये है आपका एनालिड्स। क्या? एनालिडा। एनालिडा में एनालिडा शब्द का मतलब ही होता है खंडनुमा कोई भी चीज, राइट, यानी कि सेगमेंटेड वॉर्म्स जिसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेगमेंटेड वॉर्म्स, खंड के जैसे या खंड युक्त जीव। अब इसमें आता है नीरिस, जो मैंने अभी एग्जाम्पल बताया। उसके अलावा केंचुआ जिसे आप कहते हो, अर्थवॉर्म जिसे कहते हो, वो इसका ही एग्जाम्पल है। जिसे आप जोंक बोलते हो ना, बारिश के टाइम पे चिपट जाती है, नमक डालना चाहिए अगर जोंक चिपक जाती है तो। ये आपके एग्जाम्पल है एनालिड्स के। तो मैं, मुझे पहले आप ये बताओ कि ये तीनों समझ आए आपको कि नहीं? एस्कैरिस, हाँ एस्कैरिस छोटी आंत में पाया जाता है, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर से ही चला जाता है। बाहर खाना खा रहे हैं, वॉर्म्स गिरे पड़े हैं, नूडल्स के साथ वॉर्म्स अलग से नजर ही नहीं आएंगे। जितना नूडल्स होता है ना पतला, उससे भी पतला वॉर्म होता है। मतलब एक जो आपके बाहर ये नूडल्स मिलते हैं, क्या बोल, चाउमीन, चाउमीन जो मिलती है ना उसका आधा कर दो, ऐसा वॉर्म्स होता है, लंबाई में उतना ही है, तो पता ही कोई नहीं चलेगा कि नूडल्स खा रहे हैं क्या खा रहे हैं। बॉडी में गया ये, है ना, बॉडी में जाने के बाद सीधा सा स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो सुबह सुबह क्या ही इमेजिन करा रहे हैं, पर ये चैप्टर ऐसा ही है। अब इसमें क्या है ना, ये छोटी जितने भी वॉर्म्स है ना, चाहे ये फीता कृमि है, ये शरीर में जाने के बाद छोटी आंत में जाके बैठ जाता है। अगर ये, अ, कोई केंचुआ या नीरेस या ऐसा कोई भी वॉर्म बॉडी में गया, वो छोटी आंत में जाएगा। ये एस्कैरिस जो है ना वो छोटी आंत में ही जाता है। वहां पे इनके रहने लायक एनवायरनमेंट है, बढ़िया से रह सकते हैं, खाने को एब्जॉर्ब करते रहते हैं, जो खाना हम खा रहे हैं वो ये खाते रहते हैं। तो जितना भी ग्लूकोज और प्रोटीन ये सब जा रहा है वो इन्हीं की बॉडी में जा रहा है। तो वॉमिटिंग, डिसेंट्री, बॉडी में सारा फैट जो है ना वो गायब होने लग जाता है यहाँ पे। अब इसमें बस ब्यूचरेरिया याद रखिए, देखिए प्लानेरिया भी हमारे खाने पीने में जा सकता है, नीरिस क्योंकि समुद्र तल के बहुत ज्यादा नीचे होता है तो ये हमारे खाने में कभी नहीं जाता। जोंक जो है वो इतनी मोटी सी होती है तो ये तो कैसी जाएगी पता लग जाएगा खाने में, ये हमारी स्किन पे चिपक जाती है, जैसे यहाँ कहीं पैरासिटिक मोड में होती है जोंक, तो देखा ही होगा अपने लोगों के चिपक जाती है जोंक, उसके आगे ना ऐसे ब्लेड होते हैं, सकर्स होते हैं, एकदम से बॉडी में ऐसे स्किन पे ऐसे सारे के सारे ब्लेड्स को इंसर्ट करती है और खून चूसना शुरू कर देती है। तो नमक डाल दीजिए, आग दिखा दीजिए, जोंक अपने आप अलग हो जाएगी, है ना। अब इसमें ब्यूचरेरिया वैनक्रॉफ्टाई थोड़ा सा ज्यादा खतरनाक हो जाता है क्योंकि ये क्या करने लग जाता है, ये एलिफेंटिएसिस नाम की जो बीमारी है वो यहाँ पे कॉज करने लग जाता है। ये सारा सेगमेंट, ये प्लानेरिया हो गया, एकदम ट्रांसपेरेंट छोट, ये तो आपको यहाँ स्क्रीन पे इतने बड़े जीव दिख रहे हैं, इतने नहीं होते हार्डली इतना। अब ये, ये जो आपको दिख रहा है ये प्लानेरिया का टाइप है, हार्डली कितना इतना होगा इतना, और वो पानी में ट्रांसपेरेंट बॉडी बनाते हैं तो दिखाई भी नहीं देता। ये वाले जानवर बड़े होते हैं, काफी लंबा चौड़ा होता है, ये एस्कैरिस होता है, तो यही वाला पार्ट हमने कल किया था ना। ब्यूचरेरिया एलिफेंटिएसिस कॉज करता है यहाँ पे, राइट, एलिफेंटिएसिस हाथी पांव जिसको बोलते हैं। अब एनालिड्स की बात करते हैं, देखो एनालिड्स की बॉडी एकदम वॉर्म्स में सबसे हाईएस्ट लेवल के वॉर्म्स इनको बोला जाता है, काफी ज्यादा बॉडी एडवांस होती है। एडवांसमेंट के नाम पे digestive system, respiratory digestive system, respiratory system, excretory system, nervous system, sexual reproduction system, सारी कुछ एकदम चीजें परफेक्ट है, राइट। बायलेटरली बॉडी सिमेट्रिकल होती है, इनको आप रेडियली नहीं काट सकते हो, बायलेटरली ही काटोगे, यानी कि हमारी बॉडी की तरह बीच से कटेंगी तो ही बराबर दो हिस्सों में डिवाइड होंगी, नहीं तो ये डिवाइड नहीं होंगी। एनिमल्स टेरेस्ट्रियल होते हैं, एक्वेटिक होते हैं, पैरासिटिक होते हैं, रेस्पिरेशन स्किन से किया जाता है, ठीक है। अर्थवॉर्म है, चौक में रेस्पिरेशन कैसे करते हैं, सांस लेनी होगी उनको, कैसे लेंगे, अपनी त्वचा के माध्यम से लेंगे, यानी कि स्किन से लेंगे। एक्सक्रीशन करने के लिए नेफ्रीडिया जो है वो मौजूद होता है, दिमाग जो है वो इनमें होता नहीं है।
दिमाग की जगह छोटे छोटे से एक पॉइंट होते हैं जिनको क्या बोला जाता है, गैंग्लिया। अच्छा, ब्रेन की बात करें ना तो ब्रेन जो है वो डेवलप करता है वर्टिब्रेट्स में रेप्टाइल्स के आगे, मतलब एव्स और मैमल्स जो होते हैं they have the highest level of the brain. बाकी इनवर्टिब्रेट जितने भी हैं, अकशेरुकी जितने भी बोले जाते हैं, उनमें ब्रेन जो है वो नहीं होता है, ब्रेन की जगह गैंग्लिया मौजूद होता है। क्या होता है? गैंग्लिया। तो ब्रेन को ब्रेन नहीं बोल के, मतलब एग्जैक्टली वो फंक्शन भी नहीं कर रहा ना यहाँ पे, तो गैंग्लिया करके डिफाइन करते हैं। एनिमल्स बाइसेक्सुअल हैं, हर्माफ्रोडाइट हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इंटरनली होती है, यानी कि क्रॉस फर्टिलाइजेशन हो रहा है इंटरकोर्स, सेक्सुअल इंटरकोर्स से। फेरेटिमा पॉस्ट्यूमा, हेरिडिनेरिया ग्रेन्युलोसा और नीरिस। अरे क्या ही बोल दिया ये। फेरेटिमा पॉस्ट्यूमा केचुए के लिए बोलते हैं, हेरिडिनेरिया ग्रेन्युलोसा लीच के लिए बोला जाता है, और नीरिस जो है ये वॉर्म है, सिंपल पैरों वाला वॉर्म होता है, बहुत सारे इसके पैर होते हैं। तो फेरेटिमा पॉस्ट्यूमा, अगर आपको कभी भी जोलॉजिकल नेम आए कि केचुए का जोलॉजिकल नेम क्या होता है, तो क्या याद रखना है, फेरेटिमा पॉस्ट्यूमा। ठीक है, आपको जॉक का पूछा जाए तो जॉक का जो जोलॉजिकल नेम होता है उसको बोलते हैं हेरिडुनेरिया ग्रेन्युलोसा। अब इनकी अगर हम बात करें तो बॉडी सेगमेंटेड वॉर्म्स है का क्या मतलब है कि बॉडी के ऊपर ऐसे सेगमेंट्स जो हैं वो बने होते हैं, यानी कि खंड होते हैं। क्या ये खंड एक्सटर्नल है? नहीं, ये खंड इंटरनल भी है। इंटरनल का मतलब जैसे यहाँ पे मान लीजिए ये 16 सेगमेंट्स हैं, ठीक है, इन 16 सेगमेंट में स्टमक होगा या फिर डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो कंप्लीट होगा। इसके बिल्कुल यहाँ पे जाके वन वन फोर्टीन सेगमेंट में इसके सेक्सुअल ऑर्गन्स रखे होंगे। ऐसा जो है ना वो इंटरनल और एक्सटर्नल जो है ना वो बोले जाते हैं। क्या? इंटरनल और एक्सटर्नल करके हम सिस्टम इसको डिफाइन करते हैं। तो बॉडी इंटरनली और एक्सटर्नली दोनों तरीके से डिवाइडेड होती है। तो एनालिड्स के आप एग्जाम्पल याद रखिएगा। देखो इन तीनों में सबसे बड़ी कंफ्यूजन होती है इनके एग्जाम्पल्स को लेके। प्लेटी हेलमिन्थेसिस, टेपवर्म और प्लेनेरिया लर्न कर लीजिए। एस्केलमिन्थेसिस गोल कृमि है तो एस्केरिस और ब्यूचरेरिया लर्न कर लीजिए। और एनालिड्स में सेगमेंटेड वॉर्म्स हैं तो केचुआ, जॉक और तीसरा नीरिस। फेरेटिमा पॉस्ट्यूमा, हिरुडिनेरिया ग्रेनुलोसा और नीरिस, तीन एग्जाम्पल जो है ना उनको आप यहाँ पे लर्न कर लीजिए। अब आते हैं phylum Arthropoda. Phylum Arthropoda worm समझ आ गए, दो तीन Class आपकी सिंपल, फिर तीन अगली वॉर्म्स की, कृमियों की। अब तीन Class जो आगे आएँगी वो थोड़ी सी एडवांस और अलग से फीचर्स है। देखो सबसे ज्यादा फाइलम में, जिस फाइलम में ऑर्गेनिजम्स का नंबर है वो है आपका आर्थ्रोपोडा। साठ हजार से ज्यादा स्पीशीज जो है, साठ हजार से ज्यादा जीनस पाए जाते हैं। तो टेक्निकली अगर साठ हजार से ज्यादा, अच्छा एक बार ना मैं ये कंप्लीट कर लेती हूँ, मुलस्काते, मुलस्का तक कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको जो भी डाउट रहेंगे ना वो एक बार आप पूछ लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे नॉर्मली इस फाइलम अगर आर्थ्रोपोडा की बात करें तो आर्थ्रोपोडा में सबसे ज्यादा जीव जो हैं वो पाए जाते हैं, यानी कि संख्या के हिसाब से बात करें तो संख्या के हिसाब से जानवर जो हैं वो सबसे ज्यादा नंबर में जो पाए जाते हैं वो आर्थ्रोपोडा। इसीलिए हम आर्थ्रोपोडा को क्या बोलते हैं, लार्जेस्ट फाइलम के नाम से जाना जाता है, यानी कि सबसे बड़े संघ के नाम से इसको जानते हैं, बराबर है। अब आर्थ्रोपोडा की मैं बात करूं तो आर्थ्रोपोडा शब्द का मतलब क्या होता है? आर्थ्रो वर्ड का मतलब बायोलॉजिकली होता है जॉइंटेड। क्या होता है? जॉइंटेड। जॉइंटेड क्या बोलते हैं हम? जुड़े हुए। पोड़ा शब्द किस चीज के लिए होता है? लेग्स के लिए, यानी कि पैरों के लिए। तो जुड़े हुए पैर जिस जानवर में पाए जाते हैं या जिन जानवरों में पाए जाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? आर्थ्रोपोडा बोलते हैं, राइट। अब इसमें सारे के सारे इंसेक्ट हैं। आप अगर विजिबिलिटी तरीके से देखो कि घर में, ऑफिस में या आपके बाहर में सबसे ज्यादा कौन सा जानवर पाया जाता है? जानवर, ठीक है, कौन सा पाया जाता है? आपको केंचुआ वगैरह तो सब बारिश के मौसम में नजर आते हैं। आपको कभी भी जेलीफिश तो नहीं नजर आती है बहुत कॉमनली अगर आप पानी में भी जा रहे हो। हाइड्रा नहीं नजर आता है, नहीं आता ना। वॉर्म्स भी इतने इजीली नजर नहीं आते, स्टारफिश ऐसी नहीं नजर आ जाती है आपको। तो ऑर्गेनिज्म जो सबसे कॉमन है और आपके आसपास जो नजर आ रहा है वो है कॉकरोच। बटरफ्लाई उड़ती हुई आपको दिख जाती है, मक्खी उड़ती हुई दिख जाती है, मच्छर ने तो आतंक मचाए हुआ है, पूरा डेंगू करा हुआ है। तो ये सारे चींटी हो गया, चींटी आर्थ्रोपोडा है, चींटी, चीटा, ये सारे आर्थ्रोपोडा जानवर को बिलोंग करते हैं, आर्थ्रोपोडा फाइलम्स को बिलोंग करते हैं। अब यहाँ पे इस शब्द का ना वास्तविक मतलब समझिए। यहाँ पे फाइलम आर्थ्रोपोडा का मतलब ये है कि इनके पैर उल्टी तरफ से, अगर ये, ये सीधा है, अगर मैं इसको यहाँ पे ऐसा उल्टा लेटा दूं तो इसके पैर जो है ना वो यहाँ से देखो इधर से जुड़े होते हैं। एक बार इस चीज को देखो, ये पैर जो है ना, हमारे दोनों पैर अलग है ना, एक लेफ्ट में जा रहा है एक राइट में जा रहा है, इनके पैर जो है वो बीच से यहाँ से जुड़े हुए होते हैं, इसीलिए हम इनको आर्थ्रोपोडा के नाम से जानते हैं। पैरों की संख्या अलग-अलग हो सकती है, पैरों की संख्या तीन जोड़ी भी हो सकती है, चार जोड़ी भी हो सकती है और छह जोड़ी भी हो सकती है। तीन जोड़ी, चार जोड़ी और छह जोड़ी पैर भी इसके अंदर पाए जाते हैं। बॉडी को हम वैसे तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं कि ये हेड हो गया, ये थोरेक्स हो गया और ये पूरा एब्डोमेन वाला पार्ट हो गया, ये टेल वाला पार्ट हो गया। आगे दो एंटीना निकले। एंटीना इसको बताने में पता है, एंटीना ये इंसेक्ट्स के एंटीना क्या करते हैं, आगे ऐसे निकले रहते हैं, चलते समय एकदम सतर्क कहते हैं ना, सतर्क होते हैं एंटीने, सामने कितना डिस्टेंस पे क्या आ रहा है, ये एंटीने इनको सेंस करने में चीजों को मदद करते हैं, क्योंकि आंखें जो होती है ना वो इनकी एक्टिव नहीं होती हैं। आंखें कंपाउंड आई हैं, हमारी आंखें कैसी हैं, सिंपल है कि कंपाउंड है, ये बताओ जल्दी से, हमारी आई सिंपल है या कंपाउंड है? हमारी आंखें कैसी हैं, सिंपल आईज हैं या कंपाउंड आईज हैं? नहीं, हमारी आंखें कंपाउंड आईज है, है ना।
हमारी आंखें कैसी होती हैं? हमारी आंखें सिंपल हैं, इनकी आंखें होती हैं कंपाउंड। कंपाउंड का मतलब क्या है कि एक आंख में ये जो ये आई नजर आ रही है लेटरल, अच्छा एक तो लेटरल साइड पे होती हैं आईज, जैसे ये मुंह यहाँ से बंद हो गया लेटरल साइड, तो एक आई पूरा 180 डिग्री यहाँ से कवर करती है, तो 180 डिग्री यहाँ से कवर करती है, तो वो चलते समय कम से कम 360 डिग्री जो है ना वो देख पाते हैं, 180 इधर और 180 इधर। कंपाउंड आईज होती है इन कॉकरोचेस की, क्या होती है? कंपाउंड आईज। कॉकरोच की पढ़े हो ना, सिंपल आंख होती है हमारी, ठीक है, जानवरों की होती है कंपाउंड आईज। कंपाउंड आईज का मतलब क्या हो गया, एक आंख में बहुत सारे सेगमेंट। मक्खी मूवी नहीं, मूवी देखी आपने, मक्खी जैसे ये आंख है, है ना, इस आंख के अंदर ऐसे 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 करके 6000 सेगमेंट्स होते हैं। कितने? 6000। तो ऐसे ऐसे करके ना यहाँ पे 6000 सेगमेंट्स जो है ना वो मौजूद हैं, 6000 सेगमेंट्स इस तरीके के मौजूद हैं। हम तो इतने ही बना सकते हैं मैक्सिमम। अब क्या होगा, इसको हर एक सेक्शन में देखो, हर एक सेक्शन में अलग अलग चीज जो है ना वो दिखाई देगी, यानी कि जितनी भी आपको ये 6000 सेक्शंस दिखाई देते हैं। अच्छा, इन सेक्शंस को ना ओमेटीडियम के नाम से जाना जाता है। एग्जाम में पूछा जा चुका है और group d में ही पूछा है कि जो आर्थ्रोपोडा होते हैं उनकी आंखों के एक सेक्शन को क्या बोलते हैं, तो ओमेटीडियम करके याद रखिए, ठीक है, ओमेटीडियम नाम से जाना जाता है। और ये जो है ना वो हर एक सेगमेंट जो है वो एक सिंपल आंख, अब जैसे सामने लड्डू रखा है, जैसे कॉकरोच जो है ना वो स्लिप पे चल रहा है और आपने स्लिप पे ना लड्डू रख के छोड़ा है, तो जब वो लड्डू को अपनी ऐसे टेढ़ी आंखें करके देखेगा ना, आंख दिखा के एकदम, तो उसको वो लड्डू पूरा नहीं दिखाई देता, उसको वो लड्डू सेगमेंट्स में दिखाई देगा। फिर वो जोड़ेगा दिमाग में, छोटा सा दिमाग, गैंग्लिया, वो यही सोचता है अब पढ़ाई तो करनी नहीं ना उसको, यहाँ पे उसको बस लड्डू वगैरह खाने की चीजें जोड़नी है, तो वो ऐसे लड्डू को ना जोड़ के देखेगा, फिर उसे रियलाइज होगा कि ये तो कोई खाने की चीज है, तो जाके उसको खाना शुरू कर देगा। तो हम इसको क्या बोलते हैं, यहाँ पे ओमेटीडियम करते हैं। तो कहने का मतलब क्या हो गया कि जैसे सामने कोई भी चीज रखी हुई है, एक चीज रखी है, उसको सेक्शंस में पहले देखेगा, फिर उसको जोड़ेगा, फिर उसके पास जाके उसको खाने की कोशिश यहाँ पे करेगा। ये पूरा आर्थ्रोपोडा के इंपॉर्टेंट फीचर्स में से आता है। बॉडी के ऊपर चिटिन की स्केल होती है, जैसे आप फंगस में पढ़ते हो ना कि लेयर चिटिन की होती है, ऐसी आपको आर्थ्रोपोडा में भी पढ़ना है। आर्थ्रोपोडा में बॉडी के ऊपर क्या होता है, चिटिनस लेयर पाई जाती है, चिटिनस, ऐसे ये चिटिन हो गया, ऐसे चिटिनस लेयर जो है वो पाई जाती है। इसीलिए ऑर्गेनिजम्स को मारना इतना आसान नहीं होता है। जैसे कॉकरोच है, क्रैब हैं, मॉल, ये सारे जो जानवर होते हैं उनके ऊपर हार्ड शेल्स होते हैं, तो इतना इजीली जो है ना वो मरते नहीं है। उसके अलावा बॉडी के अंदर सिस्टम्स जो है वो सारे प्रेजेंट है, दैट इज रेस्पिरेटरी सिस्टम है पूरा, ट्रैकियल सिस्टम जो है यूज किया जाता है, नर्वस सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम पूरा है, सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन टाइप का होता है, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है, यानी कि खून पूरे में ऐसे ऐसे बह, बह रहे हैं और इसी के अंदर ये ऑर्गन्स जो हैं वो भी फ्लोट कर रहे हैं। बॉडी का नर्वस सिस्टम इस तरीके से डिजाइन है कि ब्रेन से लेके बिल्कुल लास्ट वाले पार्ट तक बॉडी के अंदर ब्लड जो है वो सप्लाई होगा। ब्लड हीमोग्लोबिन के बिना होता है, इसीलिए इनको बार-बार ऑक्सीजन के लिए बाहर निकलना पड़ता है, या ये ऑर्गेनिजम्स बाहर इसलिए घूमते हैं क्योंकि इनके अंदर हीमोग्लोबिन नहीं होता है। हीमोग्लोबिन नहीं होगा तो ये ऑक्सीजन को स्टोर नहीं कर सकते, लेकिन बार-बार बार-बार इन्हें ऑक्सीजन को रिसाइकल करना पड़ेगा, इसीलिए ऑर्गेनिजम्स जो है ना वो रहते हैं अंदर की तरफ, लेकिन फिर भी बाहर घूमते रहते हैं बढ़िया तरीके से। थर्टीन चैम्बर हार्ट जिसको हम बोलते हैं ना, वो वास्तव में हार्ट नहीं होता है, लेकिन रिप्रेजेंट हार्ट से करते हैं। Thirteen chamber heart, it's not technically, it's not the heart. यहाँ पे क्या है कि ये जो चैम्बर्स आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये वाले ऊपर से नीचे तक तेरह, ये नर्वस सिस्टम के पॉइंट्स हैं, राइट। थर्टीन पॉइंट्स, ये पॉइंट्स जो हैं वो ऑक्सीजन को एक्सचेंज करने का काम करेंगे, क्योंकि ऑक्सीजन इनके बॉडी में तो है नहीं, इन्हें बाहर से लेनी है, तो यहाँ से ओपनिंग पोर्स होते हैं इस जगह पे ऐसे, तो ऑक्सीजन की सप्लाई करने के लिए ये थर्टीन चैम्बर जो नर्वस सिस्टम है वो यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है। बॉडी में एक्सक्रीशन माल्फीजियन ट्यूब्यूल के मदद से होता है। कभी भी आप पढ़े होगे और पूछा होगा कि कॉकरोच जो होता है ना उसमें जो एक्सक्रीशन या उत्सर्जन होता है वो कैसे होता है, तो माल्फीजियन ट्यूब्यूल की मदद से ऑक्सी ये एक्सक्रीशन किया जाता है या उत्सर्जन किया जाता है। देखिए रेस्पिरेशन के लिए इनके पास बुक लंग्स हैं, गिल्स भी, कुछ कुछ गिल्स तो नहीं बोलेंगे, पानी में जो कीड़ा, अच्छा कुछ कीड़े पानी में भी रहते हैं तो गिल्स हो सकते हैं, बुक लंग से करेंगे। ट्रैकियल सिस्टम से रेस्पिरेशन जो है वो ज्यादा की जाती है, तो ट्रैकियल सिस्टम, बुक लंग्स और गिल्स। एक्सक्रीशन करने के लिए माल्फीजियन ट्यूब्यूल जो है वो इनके पास मौजूद होता है, तो एक सिस्टम ऊपर बढ़ गया है। अभी यहाँ पे माल्फीजियन ट्यूब्यूल से एक्सक्रीशन किया जाएगा, जबकि कॉकरोच में नेफ्रीडिया से किया जाता है। बॉडी के ऊपर चिटिनस स्केल है जो उनको प्रोटेक्शन जो है वो प्रोवाइड कर रहा है। ऑर्गेनिजम्स कंप्लीटली यूनिसेक्सुअल हैं, यानी कि कॉकरोच मेल होगा, फीमेल होगा, मक्खी मेल होगी या फीमेल होगी, मच्छर देखो मेल फीमेल कितना खतरनाक है, एडिस एजिप्टाई फीमेल है, मलेरिया को करने के लिए माहिर है। एडिस नहीं, एडिस एजिप्टाई डेंगू, जो अभी डेंगू चल रहा है वो एडिस एजिप्टाई। फीमेल एनाफिलिस जो है ये मलेरिया के लिए हो गया। तो यहाँ पे ना मेल फीमेल क्लियरली डिस्टिंग्विश है। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है और फर्टिलाइजेशन प्रॉपर होता है, ऑर्गेनिजम्स प्रोड्यूस किए जाते हैं, नए जो ऑफस्प्रिंग्स हैं वो प्रोड्यूस किए जाते हैं बहुत ज्यादा।
इंसेक्ट सोशली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये चींटी है, ये सोशल एनिमल बोली जाती है, मधुमक्खी सोशल एनिमल बोली जाती है, बटरफ्लाई सोशल एनिमल्स बोले जाते हैं। जो भी इंसेक्ट है वो मैक्सिमम सोशली इन्वॉल्व या सोशली एक्टिव इन इंसेक्ट्स या uh, ये uh, ये आपके आर्थ्रोपोडा कैटेगरी में ऑर्गेनिजम्स बोले जाते हैं। कुछ हार्मफुल है, जैसे मच्छर हार्मफुल है, हमें बीमारियां कर रहे हैं यहाँ पे, उस तरीके से और भी हैं जैसे कुछ जानवर जो हार्मफुल होते हैं इन्हीं में। कुछ आपके होते हैं ग्रेगेरियस, कुछ होते हैं लिविंग फॉसिल। ग्रेगेरियस हैं तो इनको पाला जाता है, जैसे हनी भी है उसकी खेती की जाती है ना, एपीकल्चर किया जा रहा है ताकि इनसे हमको ना शहद मिले बहुत ज्यादा। कॉमन तरीके के एग्जाम्पल्स में, या अगर आपसे बोला जाए कि अगर आपको आर्थ्रोपोडा को तीन पार्ट्स में डिवाइड करना है, ठीक है, आर्थ्रोपोडा को अगर तीन पार्ट्स में डिवाइड करना है तो आर्थ्रोपोडा को आप तीन पार्ट्स में किस तरीके से डिवाइड करोगे, स्क्रीन पे लिखा हुआ है। देखिए सबसे पहला आर्थ्रोपोडा का जो कैटेगरी है ना वो आपका बोला जाता है इंसेक्टा कैटेगरी। क्या? इंसेक्टा। दूसरा जो है वो बोला जाता है क्रस्टेशियन, और तीसरा बोला जाता है मायरियापॉड। ध्यान से देखना, ये स्ट्रक्चर दिखाने का थोड़ा इनको ना एनालिसिस करना पड़ेगा आपको। पहला जो जानवर है आर्थ्रोपोडा, देखो आर्थ्रोपोडा अपने आप में लार्जेस्ट फाइलम है, लेकिन उसके तीन अलग अलग टाइप्स होते हैं। पहला इन टाइप के जो है वो क्या बोला, इंसेक्टा। इस पे पेन क्यों नहीं चल रहा है, इंसेक्टा हो गया पहला। इंसेक्टा में पंख होते हैं, प्रॉपर पंख होते हैं और तीन जोड़ी पैर होते हैं। ये एंटीना है, ऊपर वाला तो एंटीना है, ठीक है, एक ये, दूसरा ये और तीसरा ये। तो पैरों, पैर का नंबर कितना हो गया, तीन। एक यहाँ पे पंख हो गए ये वाले, एक जोड़ी पंख मतलब, और यहाँ पे क्या हो गया, एंटीना। क्या हो गया, एंटीना, राइट। आपको पता है मच्छर का जो एंटीना, जिससे वो एंटीना नहीं, मच्छर का वो डंक जिससे, जिसको वो हमारी उंगली, हमारे शरीर में ऐसे पिन करता है ना, उसकी धार सुई से ज्यादा सिक्स टाइम शार्प होती है। तभी तो मच्छर एकदम कट से जब काटता है तो कितनी तेज लगता है ना, क्यों? क्योंकि उसकी जो नुकीली होगी ना वो सुई, सबसे पतली सुई जो है ना उससे भी ज्यादा जो है ना ये यहाँ पे आ, उससे भी ज्यादा एकदम ज्यादा, उससे ज्यादा पैनी होती है। अच्छा, उसके अलावा यहाँ पे चार, यहाँ जैसे क्रस्टेशियंस हैं, क्रस्टेशियन की बॉडी एकदम टफ होती है, ऊपर से बिल्कुल टफ। ये एक, अच्छा इसका ये पैर ही होता है, और इसके दांत देखो कहाँ पे है, इसके टीथ जो है ना वो इस जगह पे, डंक मारते हैं ना, ऐसे काट लेता है पकड़ के। वन टू थ्री और फोर, राइट, वन टू थ्री और फोर। तो क्रस्टेशियंस की बॉडी क्या हो गई, वन टू थ्री फोर करके यहाँ पे, तो इनके चार पैर हैं। डिफरेंस देखो आप, उनके तीन पैर हैं, हैं वो भी आर्थ्रोपोडा, यहाँ पे इनके पैर कितने हैं, चार पैर हैं, ठीक है, चार पैर, राइट, इनके चार पैर। और यहाँ पैरों की संख्या देखो, अनगिनत पैर हैं, बीस बीस पैर भी होते हैं। मायरिया पॉड है, सेंटीपीड में बहुत ही पैर होते हैं, बहुत ज्यादा। तो इनके अंदर मिनिमम जो पैरों की संख्या है वो ट्वेंटी पेयर ऑफ लेग्स जो है वो हो सकते हैं। पेयर मैंने बोला तो ये सारे पेयर लिख रहे हैं यहाँ पे, ट्वेंटी पेयर्स ऑफ लेग। इन तीनों में डिफरेंस आपको समझ आ गया, इंसेक्टा, क्रस्टेशियन और मायरापॉड। तो बेसिकली आर्थ्रोपोडा समझ आ गया। आर्थ्रोपोडा के जो जानवर हैं वो आपके तीन कैटेगरीज में बोले जाते हैं या तीन कैटेगरीज में डिवाइड किए जाते हैं। लार्जेस्ट फाइलम है, बॉडी की कॉम्प्लेक्सिटी बिल्कुल सुपर है, एकदम बढ़िया तरीके से। हालाँकि हार्ट और ब्रेन इतने डेवलप नहीं होते हैं। हार्ट ये जो हम थर्टीन चैम्बर बोलते हैं वो वास्तव में हार्ट नहीं है, वो नर्वस सिस्टम के ही पॉइंट्स हैं। तो हमने उनको, हम और क्या बोले उनको, उनके लिए कोई और डेफिनेशन नहीं है। और वो कर क्या रहे हैं, वो ऑक्सीजन और सी ओ टू को जो, जो एनिमल है या ऑर्गेनिज्म है ना, उसके अंदर एक्सचेंज ही तो कराने का काम कर रहे हैं। They do not have a proper respiratory system. तो नर्वस सिस्टम जो है ना वो उनको ऑक्सीजन और O2 और सी ओ टू के लिए यहाँ पे मदद भी कर रहा है। तो प्रॉन हुआ, लॉबस्टर्स हुए, ये सारे क्रस्टेशियन, झींगा मछली सुना है आपने, झींगा मछली बोलते हैं ना, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, झींगा मछली जो होता है, झींगा मछली, वो सारा आपका क्रस्टेशियन को बिलोंग करता है। जो आपको घर में ये मक्खी, मच्छर, तितली, मधुमक्खी, ये सब इंसेक्टा कैट, कॉकरोच, वो सब इंसेक्ट, जिनके पंख होंगे ना वो इंसेक्टा होगा, जिनकी बॉडी ऐसे ऊपर से हार्ड होगी वो क्रस्टेशियंस होंगे, जिनके जो ऐसे लंबे से होंगे और बहुत सारे पैर होंगे और सेगमेंट होंगे ऐसे बॉडी के ऊपर, वो आपके मायरियापॉड होंगे। बस इतना करके लर्न कर ले। चलिए अभी देखिए मोलस्का की बात करते हैं। मोलस्का सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम है। सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम का मतलब क्या हुआ कि आर्थ्रोपोडा के अगर अंदर सबसे ज्यादा जानवर हैं तो मोलस्का दूसरे नंबर पे आता है जानवरों की संख्या के मामले में। इसीलिए मोलस्का क्या हो गया, सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम करके आपका बोला जा रहा है, second largest phylum. Soft bodied animal है, यानी कि शरीर जो है वो बहुत ही कोमल होता है, ठीक है, बहुत ही कोमल है ना, कोमल सा बदन मेरा, ये वही वाला हाल है इनका है, बहुत ही अच्छा। देखो सॉफ्टनेस की बॉडी की अगर हम बात करें ना, सॉफ्टनेस तो यहाँ पे इतना है बॉडी का कि अगर आपने कभी गलती से किसी ऑक्टोपस का, ऑक्टोपस में ये देखा है आपने, पाइला देखा है, अगर इस पाइला की स्किन पे ऐसे कर दिया ना तो आपकी उंगली बिल्कुल अंदर चल जाएगी, क्योंकि इसकी बॉडी इतनी सॉफ्ट है ना, पेपर की तरह। मार्केट में जो जेली आती है ना उससे भी ज्यादा सॉफ्ट है ये, उससे भी ज्यादा सॉफ्ट, राइट। अब क्या किया नेचर ने, नेचर देखो हर चीज का ध्यान रखती है, क्योंकि मोलस्का की बॉडी बहुत ज्यादा सॉफ्ट है तो नेचर ने मोलस्का में दो तरीके की ना चीजें दे दी उनकी प्रोटेक्शन के लिए। पहली है कि भाई आपके बॉडी पे ना ऐसा शेल जैसा जो है वो मौजूद होगा, ये जो है ना पाइला, ये इसके अंदर भी चल जाता है ऐसी करके। आ, अच्छा ये तो स्नेल है, ठीक है, ये स्नेल है, इसी के जैसा एक पाइला एग्जाम्पल होता है। पाइला में क्या होता है कि बॉडी पूरी शेल के अंदर चली जाती है और बाहर निकल आती है, वो ऐसा पूरा। तो समुद्र में तो कभी कभार ऐसा लगता है कि ये खाली शेल चल रहा है क्या, ऐसे इतना ज्यादा उसकी बॉडी अंदर होती है खाली, तो ऐसे लगता है कि खाली ना ये शेल ही चल रहा है। कभी कभी ना पाइला को देख के ऐसे से लगता है। तो पाइला स्नेल, अब नेचर ने क्या किया, नेचर ने क्या किया कि भाई ये बॉडी इतनी सॉफ्ट है तो प्रोटेक्शन दीजिए, ये हो गया इनके ऊपर प्रोटेक्शन। अब ये मरेंगे नहीं, आसानी से मरेंगे नहीं। लेकिन ये जानवर पाइला स्नेल जो हैं वो ज्यादातर पानी के आसपास होते हैं, पानी के अंदर नहीं, ठीक है। वैसे इनके अंदर गिल्स मौजूद है, पानी में जाके रह सकते हैं, लेकिन not for a longer time, ये बाहर रहते हैं। तो इनको तो क्या कर दिया, शेल दे दिया। लेकिन जो यहाँ पे ऑक्टोपस है, अब ऑक्टोपस देखो, ऑक्टोपस का क्या है कि ऑक्टोपस की बॉडी पे शेल नहीं है, लेकिन ऑक्टोपस रीजनरेशन की पावर शो करता है, ठीक है। रीजनरेशन पुनर्जीवन जिसको बोलते हैं, रीजनरेशन की पावर शो करता है। और उसके अलावा यहाँ पे आपको ये दिखाई दे रहे हैं छोटे छोटे व्हाइट कलर के, आपने देखे खिलौने आते हैं बाजार में, सॉफ्ट टॉयज आते हैं, उनमें ऊपर की तरफ एक रबड़ लगी होती है, उसको आप जहां चिपकाओ ना वो वहीं चिपक जाता है। वही सेम सिस्टम इसके बॉडी में, ये जहां चिपकेगा वहां चिपक जाएगा। और कोई भी इसके पास इसको खाने के लिए आ रहा है ना, तो ये उन्हीं इन्हीं पॉइंट से ना उसको ऐसा टाई अप करेगा, खत्म, मार देगा। दूसरा, अगर कोई ज्यादा ही परेशान करने वाला है या ऑक्टोपस मान लीजिए छोटा है और कोई बहुत बड़ा जानवर इसको आके पकड़ने की कोशिश करता है और गलती से इसका हाथ पकड़ लिया ना, तो ये अपना हाथ यहीं छोड़ के चला जाएगा, ठीक है भाई तुम रख लो मेरा हाथ, मुझे कुछ नहीं करना। थोड़े से दिनों में, दो चार दिन में फिर से इसका हाथ जो है ना वो नया बन जाएगा। उसको पता है ना कि मेरे पास रीजनरेशन पावर है, क्या है, रीजनरेशन पावर है। तो रीजनरेशन पावर ऑक्टोपस के अंदर होती है क्योंकि इसके अंदर शेल्स नहीं है, तो कैसे बचाएगा अपने आप को। यहाँ पे इसके पास लिटरली दो आईज हैं और आठ ये पैर बोले जाते हैं। खाने का यहीं से पोर होता है, उसमें चीजें जाती हैं और यहीं से बाहर आ जाती हैं। सारे ये जो पैर दिखाई दे रहे हैं ये कनेक्टेड होते हैं एक पॉइंट से, जहां पे कनेक्टेड होते हैं उसी को ही माउथ बोला जाता है, या वहीं पे जो है ना वो एनस करके ना डिफाइन किया जाता है। तो ऑक्टोपस की बॉडी इतनी सॉफ्ट है कि अगर हम इसमें कुछ भी हाथ लगाएंगे ना, हमारा पूरा हाथ ही अंदर चल जाएगा, इतनी सॉफ्ट बॉडीड होती है। इसीलिए मोलस्का को हम सॉफ्ट बॉडीड एनिमल्स के नाम से जानते हैं। अब एक चीज बताओ, सबसे बड़ा जानवर इन्वर्टिब्रेट में कहाँ पे पाया जाता है? तो आप लिखोगे मोलस्का के अंदर सबसे बड़ा जानवर जो है वो इन्वर्टिब्रेट्स में पाया जा रहा है। अब इसमें नाम क्या है, तो आप जाइंट स्क्विड करके याद रखिएगा, जाइंट स्क्विड। सबसे ज्यादा नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म जो पाए जाते हैं वो आर्थ्रोपोडा में होते हैं। लेकिन अगर जानवर की साइज के हिसाब से, लंबाई चौड़ाई के हिसाब से अगर बात करें तो सारे के सारे जानवरों में सबसे लंबा चौड़ा इनवर्टिब्रेट यानी कि अकशेरुकी कौन है, वो है जाइंट स्क्विड। जाइंट स्क्विड कितना बड़ा होता है पता है ना आपको? जाइंट स्क्विड इतना बड़ा होता है कि एक जो डबल डेकर बस होती है ना, ऊपर की तरफ नीचे दो ऐसी देखी आपने डबल डेकर बस फुल वाली वॉल्वो, उतना बड़ा जाइंट स्क्विड जो है ना वो एक हो सकता है। तो लेकिन ये क्योंकि हल्के होते हैं, इनका बॉडी जो है वो, तो मैं भारी नहीं बोल रही हूँ, भारी जानवर नहीं बोल रही हूँ, मैं लेंथ में बात कर रही हूँ। सॉफ्ट बॉडीड एनिमल है ना, तो ये भारी ज्यादा नहीं होते, होते हल्के हैं। अभी ऑक्टोपस दिखने में कितना भारी लग रहा है ना, लेकिन ये बहुत हल्के होते हैं। वैसे ही जाइंट स्क्विड की लंबाई चौड़ाई तो बहुत ज्यादा होती है, लेकिन वो भारी नहीं होते, वो बहुत ही हल्के जानवर होते हैं। तो लॉन्गेस्ट बोल सकते हैं इन्वर्टिब्रेट में ना सबसे लॉन्गेस्ट करके बोलते हैं। तो संख्या सबसे ज्यादा आर्थ्रोपोडा में, लेकिन जानवर इन्वर्टिब्रेट में से सबसे बड़ा जो है वो आपका मौजूद होगा जाइंट स्क्विड यानी कि मोलस्का में। अब एकाइनोडर्मेटा की बात करते हैं, ये आपका फाइलम नंबर नाइन्थ है अकाइनोडर्मेटा। यहाँ पे ना एक वर्ड है अकाइनो, मतलब क्या होता है अकाइनो ना एक जानवर को बोलते हैं। आपने वो चूहा देखा है, हैज हॉग जिसको बोला जाता है, ये एक तरीके का ना चूहा होता है और उसके पूरे शरीर पे कांटे होते हैं, लेकिन नीचे की तरफ कांटे नहीं होते। तो अगर ये चूहा क्या करेगा, कभी इसको लगता है कि कोई मुझे खाने आ रहा है, प्रेडेटर है, तो वो अपना ना बॉल जैसा बन जाएगा, पूंछ को अंदर रोल किया, पूरा बॉडी ऐसे माउथ इधर लेके आया, पूरी बॉडी गोल हो गई और ऊपर है कांटे भयंकर बड़े बड़े, तो कोई जानवर खाएगा ही नहीं भाई, कांटे वाली चीज है कोई खाएगा ही नहीं। Same for the Echinodermata. Echinodermata की पूरी स्किन के ऊपर डर्मा वर्ड जो है ना वो हम त्वचा के लिए इस्तेमाल करते हैं, यानी कि स्किन के लिए इस्तेमाल करते हैं। और जो एकाइनो वर्ड है उसका मतलब होता है कांटे, यानी कि स्पाइंस जिनको बोला जाता है। तो स्पाइनी स्किन्ड बॉडी इनको बोलते हैं, या स्पाइनी बॉडीड एनिमल करके इनको यहाँ पे बोला जाता है। तो ये सारे ऑर्गेनिजम्स जो एकाइनोडर्मेटा में होते हैं, अच्छा एक बार ऑर्गेनिज्म ही देख लो ना आप, ये देखो ये इस तरीके के जानवर पाए जाते हैं, इसको सी लिली बोलते हैं। सी लिली, लिली का फ्लावर होता है ना जो झड़ जाता है वैसे सा, तो ये सी लिली हो गया। ये स्टार फिश, अच्छा स्टार फिश भी यहाँ पे एक तरीके की नहीं होती, अलग अलग तरीके की होती है। ये देखो ये भी स्टार फिश ही है, ये भी, अच्छा स्टार फिश के पीछे जो जानवर है वो कौन सा है ये बताओ जरा। स्टार फिश के पीछे भी एक जानवर है, कौन सा? हाँ कटक माउस के नाम से जिसको जानते हैं। इसके पीछे आपको जो जानवर नजर आ रहा है आप उसको पहचान रहे हो? ये जो पर्पल कलर का पीछे देखो पूरा दिख रहा है यहाँ पे, ये वाला, ये नीले नीले ये आपको दिखाई दे रहे सुंदर से, ये है ना, ये सारा, ये आपको पता है ये क्या है? ये पॉरीफेरा, ठीक है, जो हमने पहला फाइलम पढ़ा था, तो ये स्टार फिश जाके पॉरीफेरा से चिपक गई है। ये वाला जो सेगमेंट नजर आ रहा है इसको हम कोरल के नाम से जानते हैं। ये कोरल पूरा, ये जो पीछे की तरफ जो छोटा छोटा नजर आ रहा है ना, ये कोरल, बड़ा बड़ा पॉरीफेरा है सारा, ये पीछे कोरल, ये पॉरीफेरा। अब स्टारफिश के बहुत सारे तरीके, बहुत सारे टाइप होते हैं, रंग भी होते हैं। स्टारफिश किसी भी रंग का हो सकता है, नीला, हरा, पीला, लाल, गुलाबी, ट्रांसपेरेंट, येलो, शानदार कलर्स के होते हैं, ऑरेंज कलर के सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। स्टारफिश में बॉडी में ये गैस्ट्रोवास्कुलर सिस्टम होता है, पूरी बॉडी पे ये कांटे हैं, छू नहीं सकते हैं इसको। यहाँ देखो पूरी बॉडी पे कांटे हैं, इसको छूना पॉसिबल ही नहीं है। अच्छा, इसको फिश क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये फिश की तरह ना ऐसे ऐसे चलता है, इसीलिए ना इसको फिश बोला जाता है, वरना ये वास्तविक मछली तो नहीं है। वास्तविक मछली तो हमारे पाइसेस में आएगी, लेकिन ये है आपका अकाइनोडर्मेटा। अब बॉडी देखिए, बॉडी कैसे काम कर रही है। बॉडी में सबसे पहले जो स्टार फिश है, अगर हम उसको काटेंगे या उसको सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया तो यहीं पे डाइजेस्टिव सिस्टम है। तो ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये आपके डाइजेस्टिव डाइजेस्टिव ग्लैंड्स करके डिफाइन कर दिया। यहीं पे सेंट्रल एम्पुला हो गया, ये वाला जो हिस्सा है ये पेट बोला जाता है, और यहीं पे ना माउथ भी होता है और एनस भी होती है। तो ये फिर से वही जानवर है जिनका माउथ भी वही है और एनस भी वही है, है ना। अब खाने की कोई भी चीज पानी से ली, पांचों आर्म्स में बराबर डिवाइड कर दी, तो ये जो है ना ये वाला हिस्सा पांचों, यहाँ पे होता है वाटर वस्कुलर सिस्टम। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है water vascular system. Central canal ये हो गया, ये एम्पुला हो गया, ये रेडियल ब्रांचेस हो गए यहाँ पे, और ये टिप तक जाएगा। तो जितना भी खाना लिया वो पांचों पार्ट्स में इसी सेंट्रल वस्कुलर सिस्टम की वजह से क्या हो गया, पांचों पार्ट्स में डिवाइड हो गया। बॉडी में बराबर इक्वली डिवाइड हुआ, सबने डाइजेस्ट किया। अब एक्सक्रीट करने के लिए उसी जगह से बाहर चला जाएगा सारा का सारा चीजें। रेस्पिरेशन गिल्स से हो रही है, गिल्स इनके पास मौजूद होते हैं। एक्सक्रीशन के लिए यहाँ पे एक्सक्रीटरी सिस्टम के नाम पे सिर्फ और सिर्फ छोटे छोटे नेफ्रीडियाज जो हैं वो मौजूद होते हैं, प्रॉपर किडनी इनमें पाई नहीं जाती। तो ये स्टार फिश का आपका पूरा क्रॉस सेक्शन। और जब लास्ट जो है ना वो हेमिकॉर्डेटा है, तो इन्वर्टिब्रेट्स में लास्ट जो है ना वो हेमिकॉर्डेटा। अब मुझे आप बताओ कहीं पे कोई दिक्कत? फिंगर नहीं, हमने क्या किया है ना, हमने इसी स्टार फिश को क्या कर दिया है, सेक्शंस में डिवाइड कर दिया। ये डायग्राम आप समझ तो पाए हो ना कि ये क्या है। ये जैसे ये वाला स्टार फिश है, हमने इसको यहाँ से उठाया, यहाँ ले गए, फिर हमने इसको ऊपर से काट दिया, थोड़ा थोड़ा काट दिया ताकि हमें समझ आए। काटने पे पता लगा कि अलग अलग लेयर्स हैं। पहले डाइजेस्टिव लेयर है, फिर जो है ना वो गोनैड्स लोकेटेड है, और सबसे नीचे वाटर वस्कुलर सिस्टम है। तो तीन लेयर्स में डिवाइडेड है, गोनैड्स, डाइजेस्टिव सिस्टम और वाटर वस्कुलर सिस्टम। तो पहले डाइजेस्टिव सिस्टम है, फिर गोनैड्स हैं, फिर वाटर वस्कुलर सिस्टम है। वहीं से वो अपना खाना पीना, वो आपने स्टोरी नहीं सुनी, छोटे बच्चे को सुनाते हैं ना, ये हाथ पकड़ के, एक चिड़िया थी वो उसी में खाना खाती थी, उसी में पानी पीती थी, उसी में सुसु पॉटी करती थी, वहीं पे सो जाती थी, है ना। ये वही वाला हिसाब किताब है, वो उसी पॉइंट ऑफ व्यू से सारी चीजें जो है वो कर रहे हैं। तो इसीलिए ना देखो एडवांस एनिमल इनको हमने सिर्फ इसलिए बोल दिया है क्योंकि ये हाईएस्ट रीजनरेशन, स्टारफिश पूरे Animal Kingdom में प्लानेरिया के बाद, प्लानेरिया की रीजनरेशन पावर सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, उसको आप हजार हिस्सों में भी काटो, सारे हिस्से फिर से नया प्लेनेरिया बना देंगे। स्टारफिश की रीजनरेशन पावर प्लेनेरिया के बाद दूसरे नंबर पे है। अगर इसकी पांचों आर्म्स एक साथ कट भी जाएंगी ना तो ये फटाफट ज्वाइन कर लेगा, फटाफट जो है ना वो नई आर्म्स क्रिएट कर लेगा। तो स्टारफिश जो है ना, कहा, कहा जाता है कि स्टारफिश जो है ना वो किसी का खाना नहीं है, क्योंकि स्टारफिश अपनी ही डेथ मरते हैं या रीजनरेशन से अपने आप को मेंटेन करके रखे हुए हैं। स्टारफिश को जनरली कोई भी बड़ी मछली या कोई भी बड़ी पानी का कोई भी जीव खाना नहीं बनाता, तो स्टारफिश ना अपनी नेचुरल डेथ ही मरते हैं। ये चीज जो है ना वो याद रखिएगा, याद रखें स्टारफिश की बात याद रखें। स्टारफिश यहाँ पे अब हेमिकॉर्डेटा की इतना सीरियसली नहीं लेना इन जानवरों को, ये सिर्फ जानवर हैं और हमारे पास ये फोटो में हैं, तो इतना बेचारे क्या ही कर लेंगे। ये पानी में रह के हार्मफुल हो सकते हैं हमारे लिए, वो भी हार्मफुल इसलिए क्योंकि इन्हें अपने को प्रोटेक्ट करना है, इसलिए नहीं कि हमारा मक देखिए कोई भी जानवर हमें अगर खा रहा है, एज इन केस मच्छर की बात करते हैं, तो मच्छर हमें जान के नहीं खा रहा कि इनको देखो अभी तो मैं इंसानों को ना डेंगू करके बताता हूँ, हमारा ही तो दिया, हमारी तो then है। इस टाइम बारिश होती है क्या कभी भी? नहीं होती है, एक आधी होती है, इतनी नहीं होती कि जितनी इस टाइम बारिश हुई है अभी पीछे। सारी फसलें खराब हो गई, नेचुरल कंडीशंस जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो खराब हो रही है, इसकी वजह से ये सिचुएशंस जो है ना वो सारी की सारी आपकी बन रही हैं। वरना कोई भी जानवर इसलिए हमारी बॉडी में नहीं घुसता कि इनसे तो बदला लेना ही है मुझे, इसलिए नहीं घुसता। फीता कृमि अगर स्मॉल इंटेस्टाइन में जा रहे हैं इसलिए नहीं जा रहे कि मुझे इनकी स्मॉल इंटेस्टाइन खराब करनी है। क्यों? क्योंकि उसकी ससेप्टेबिलिटी या उसके लिए जो एनवायरनमेंट है ना वो इंसानों की छोटी आंत उसके लिए सबसे अच्छा एनवायरनमेंट है, इसीलिए वहां जाके रह जाते हैं। ऐसी मच्छर है, मच्छर को भूख लगेगी, उसको खून पीना है, तो वो खून किसका पिएगा? हमारे अंदर ही खून है, उसको पिएगा। तो they just हमारे ऊपर डिपेंड करते हैं अपने भोजन के लिए, ना कि जान के कि इनको तो आज सबक सिखाना ही है, ये ज्यादा बन रहे हैं, ये इंसान लोग ज्यादा एपेक्स पे बैठे हुए हैं तो ये ज्यादा बन रहे हैं, तो ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। They just do because they want their food, right. जो भी ऑर्गेनिज्म बॉडी में जा रहा है क्योंकि वहां पे उसको ससेप्टेबल एनवायरनमेंट मिल रहा है, उसको ये नहीं पता है कि वो इतना ज्यादा बीमारी कर रहा है, ठीक है। तो मच्छर को ये नहीं पता कि मैं तो डेंगू फैला रहा हूँ या मैं इतना बदनाम हूँ कि लोग बोलते हैं कि मच्छर मारो, मच्छर खत्म करो, उसको थोड़ी पता है ये वाली बात। तो ये जो है ना वो थोड़ा सा यहाँ पे याद रखिए कि कौन से पॉइंट ऑफ व्यू से इसको बोला जाता है, किस लिए ये जानवर जो है ना वो हमको इस्तेमाल कर रहे हैं। They are not doing this intentionally, humans भी तो कर रहे हैं ना, हम भी तो अपने खाने के लिए एक्सप्लॉइट कर रहे हैं चीजों को, पेड़ों को काट रहे हैं। तो जिस तरीके से ये जानवर हमें अफेक्ट कर रहे हैं उस तरीके से ह्यूमंस भी तो अफेक्ट कर ही रहे हैं ना नेचर को, एनवायरनमेंट को, जिस जगह रह रहे हैं उसी को खराब कर रहे हैं। सोचो जरा, तो इन कम से कम ये इंसेक्ट सिर्फ हमको खाने के लिए इस्तेमाल करते चले जाते हैं।
हमारी बॉडी की इम्यूनिटी अच्छा होगा तो हमें कुछ नहीं होगा, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम तो जान पूछ के नेचर खराब कर रहे हैं। हमको पता है कि अगर हमने पेड़ काटे या माउंटेन्स में रास्ते बनाने की कोशिश किया तो लैंडस्लाइड्स होंगे, लेकिन हम जान के रोड्स बना रहे हैं, जान के पेड़ काट रहे हैं, तो हमसे ज्यादा तो जानवर इंटेल मतलब मूर्ख नहीं है ना। चलिए आप बस करें यहाँ पे, बस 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 बहुत हो गया। अब कल की Class में करेंगे, थोड़ा सा रिटेन भी करने चाहिए। आज जरा ये ऑक्टोपस वगैरह या ये स्टारफिश दिमाग में रखते हैं। कल की Class में कॉर्डेटा मैं आपको कंप्लीट करा दूंगी, तो कल आपका जब पार्ट कंप्लीट हो जाएगा then मैं आपको क्वेश्चन करा दूंगी सैटरडे को, ठीक है। तो ये अपना डिसाइडेड है, कल कॉर्डेटा कंप्लीट। आपके डाउट्स जो होंगे, अब इस पूरे चैप्टर में मैं मानती हूँ कहीं कहीं पे पढ़ोगे तो डाउट्स आएंगे, तो ये डाउट्स जो हैं वो आप में से सैटरडे पूछोगे, सैटरडे को मैं कराऊंगी आपको कुछ कुछ क्वेश्चंस, समझ आ गई। चलिए अब अरे बस ऑक्टोपस क्या ही कर लेंगे, और बुरी नजर होता क्या है। शेड्यूल देखिए सबसे पहले आपकी सुबह सुबह शुरू करते हैं। सुबह उठते ही सात बजे wifistudy पे आपकी एक Class चलती है, जहाँ पे मैं अभी biology की थ्योरी करा रही हूँ। biology की थ्योरी कंप्लीट करने के बाद एक बार फिजिक्स केमिस्ट्री के जो जो इंपॉर्टेंट पार्ट हैं, थ्योरी वाला जो पार्ट है, उनको रिवाइज करेंगे और क्वेश्चंस कराएंगे इस Class के अंदर, ठीक है। एक बात ये। दूसरी बात, इसके बाद आठ पचास पे एक Class होगी जिसमें हम भारत सरकार और राज्य सरकार के द्वारा जितनी भी जो नीतियां बनाई जाती हैं, स्कीम्स जो बनाई जाती हैं, उनके बारे में बात कर रहे हैं, और आज उसकी दूसरी Class है। ये दो क्लासेस यूट्यूब पे चलती हैं। शाम को छह बजे science की एमसीक्यू की Class Unacademy के स्पेशल सेशन में चलती है, और सात बजे एक Class चलती है जीके की, जिसको बूस्टर Class बोलते हैं। तो दो क्लासेस यूट्यूब पे हैं आपकी, दो क्लासेस जो हैं वो Unacademy के स्पेशल क्लासेस यानी कि फ्री लाइव क्लासेस हैं। वहां पे आपको कुछ भी नहीं करना है, टेंशन बिना लेके आइए। पंद्रह दिन की अभी केमिस्ट्री की Class चल रही है, जिसमें अब से हम टॉपिक वाइज नहीं सेक्शंस वाइज पढ़ेंगे। तो ये Class आपकी छह बजे शाम को हर दिन, ये बूस्टर बैच शाम को सात बजे हर दिन Unacademy पे। तो दो Class यूट्यूब पे, दो Class आपकी Unacademy के ऊपर, तो दोनों क्लासेस आप फॉलो कर लीजिए। संडे को आपको टेस्ट दे दिया करो बारह बजे, यहाँ पे ये टेस्ट, टेस्ट अगर आप दोगे तो आप स्कॉलरशिप का हिस्सा भी बन सकते हो, जो कि एक करोड़ का होता है। अगर आप Unacademy पे इनकेस सब्सक्रिप्शन लेके पढ़ना चाहते हैं, सब्सक्रिप्शन में जो है ना वो क्या रहता है कि आपकी थोड़ी सी क्लासेस टाइमली होती हैं, मतलब वैसे सिक्स और सेवन वाली Class बढ़िया है, उतना ही जाएगा, लेकिन हाँ थोड़ा सा मैं ये कि हमें तो सारी चीज़ों का एक रूटीन बनाना है। हमें पेपर का, जैसे मान लीजिए पेपर अभी आ, मार्च अप्रैल में है, तो हमें उसके हिसाब से पढ़ना है। तो सब्सक्रिप्शन यहाँ पे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है अगर आप शिप्रा लाइव कोड यूज करेंगे, और इन केस अगर आप कैसे भी करके अनअकैडमी के ऊपर जाते हैं तो फ्री लाइव क्लास भी देखनी है, कोई चार्ज नहीं है, लेकिन free live classes, special classes आप लोग के लिए स्पेशली क्रिएट की जाती हैं ताकि एक्स्ट्रा चीजें जो है ना वो आप पढ़ सको, या थ्योरी अगर इधर कर रहे हो तो शाम को क्वेश्चन कर सको। तो उसके लिए भी आपसे जब कोड पूछेगा ना, इनवाइट कोड पूछेगा, तो आप शिप्रा लाइव कोड जो है वो यूज करिए और आपको मेरी क्लासेस में या किसी भी क्लास में एंट्री मिल जाएगी, है ना। तो आप सारे के सारे बच्चे ये शाम की क्लासेस जो है वो जरूर ऐड किया करो। और सबसे बड़ी बात, अगर एक बार आप फॉलो कर लोगे, फॉलो करने के बाद जो भी क्लासेस देखेंगे उनको एनरोल कर लोगे तो आपके पास नोटिफिकेशन भी आता रहेगा। इस क्लास की पीडीएफ वैसे तो कल अपडेट हो गई थी, लेकिन शायद रॉन्ग पीडीएफ अपडेट हो गई है, रॉन्ग जगह पे अपडेट हो गई है, इसीलिए मैं अभी दोबारा अपडेट करा देती हूँ, ठीक है। तो अभी के लिए guys thank you so much. मैं आपको मिलती हूँ अभी आठ पचास पे स्टैटिक जीके की क्लास के लिए, जहाँ पे अभी हम स्कीम्स कर रहे हैं, और science की क्लास के लिए शाम को छः बजे अनअकैडमी के ऊपर, ठीक है। तो thank you so much, bye bye. और जहाँ पे भी आपको डाउट्स रहेंगे उनको लिखते रहिए। सैटरडे को मैं आपके सारे डाउट्स के जो आंसर्स हैं ना वो बता दूंगी, ठीक है।